हाँ तो नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खा पी के टनाटन कर रहे होंगे। तो आइए आज के इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं कक्षा दसवीं के सिविक्स, जिसे आप लोग Poltical Science बोलते हैं, जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, राजनीति शास्त्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं? राजनीति शास्त्र बोलते हैं कक्षा दसवीं के। ये है तीसरा अध्याय और तीसरा अध्याय में क्या दे रखा है, लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष। तो बच्चों ये जो वीडियो है ये इस अध्याय, तीसरे अध्याय का ये Part-4 है, मतलब इससे पहले तीन वीडियो बन चुकी है और अगर आप लोग ने तीनों वीडियो नहीं देखा है ना तो वही मैं आप लोग को एक सटीक तरीका बताता हूँ कैसे देखना है। वही आप लोग जाना चैनल में जहाँ क्लिक कर रहे हो ना वहाँ, उसके बाद जाना प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आप लोग को मिल जाएगा class 10 सोशल साइंस, जहाँ से आप लोग सोशल साइंस का पूरा जितना भी विषय है ना उसके अंदर सभी विषयों का आपको वीडियो मिल जाएगा। और हाँ, इसका Part-1, Part-2, Part-3 जो है भी वहीं पे होगा। मैं आप लोग का जो ड्यूरेशन होता है हम लोग, हम मेरा पढ़ाने का, तो तीस, पच्चीस से तीस या चालीस मिनट का होता है वीडियो, तो आप लोग एक एक करके देख लीजिएगा। ये अध्याय थोड़ा बड़ा था, इसमें ये Part-4 हो गया, ठीक है। बाकी इस, इससे पहले तीन पार्ट जिन बच्चों ने देख लिया होगा उनको पता होगा क्या-क्या हमने पढ़ाया है। इतिहास भी आप लोग का हो चुका है, नहीं देखे तो देख लीजिएगा। एकदम जबरदस्त तरीका से एकदम अपने भाषा में आप लोग को पढ़ाने की हमेशा कोशिश रहता है कि ताकि बच्चे जो है सामाजिक विज्ञान को अच्छी तरह से समझ पाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कहते हैं कि सर हवा से ऊपर चला जाता, मतलब सर से ऊपर चला जाता, लेकिन नहीं जाएगा, टेंशन मत लीजिए, बस वेट तो कुछ देर, ठीक है। इससे पहले हम लोग शुरू में चलते हैं, देखते हैं आप लोगों ने कि आप लोगों को क्या-क्या याद है, नहीं याद है, क्योंकि आप लोग कमेंट नहीं करते हो और कमेंट नहीं करते हो तो भाई मुझे मजा नहीं आता। देखो आ, यहाँ Part-3 हो गया, देख लो। सबसे पहले मैंने आप लोग को बताया था कि लोकतंत्र किसको कहते हैं। एक बार फिर से मेरे साथ आप लोग को बोलना है क्योंकि ये अंतिम वीडियो है इस अध्याय का, इसलिए रिवीजन के साथ आप लोग को पढ़ाते हैं। लोकतंत्र किसको कहते हैं? वैसा शासन व्यवस्था जिसमें लोग जो है सरकार को चुने, ठीक है, उसे ही लोकतंत्र कहते हैं। सीधी सी बात समझो, ठीक है। अब देखो अब्राहिम लिंकन ने कहा था जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा शासित शासन को लोकतंत्र कहते हैं। और यहीं से हम एक बात को स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि सरकार को मैं बनाया हूं, हम लोगों ने बनाए हैं, ना कि सरकार ने हम लोग को बनाया है। इसलिए हमेशा याद रखना, सरकार को हम बनाते हैं और सरकार को बना सकते हैं तो सरकार को तोड़ भी सकते हैं। ये चीजें हमेशा याद रखना। और कभी भी अपने इंश्योर लाइफ में कभी भी अगर आपको बहुमत देने का मौका मिलेगा तो किसी जाति धर्म पे ये सब पे आप लोग कभी वोट मत दीजिए, ठीक है। जो आपको लगे कि ये हमारे देश के लिए सही काम करेंगे उन्हीं को वोट देना है, ओके। तो लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? लोकतंत्र, लोक मतलब होता है जनता और तंत्र का मतलब होता है शासन। जनता के द्वारा शासित, शासित शासन को लोकतंत्र कहते हैं। I hope ये क्लियर। विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? तो अपना भारत है।
प्रतिस्पर्धा किसको कहते हैं ये भी समझा दिए, राजनीतिक दल भी समझा दिए, लोकतंत्र में जन संघर्ष की भूमिका क्या है ये भी समझा चुके हैं आप लोग को। रही बात पंडित जवाहरलाल नेहरू का, इसमें इसलिए हमने चर्चा किया था भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन था, प्रधानमंत्री कौन था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। उनकी पत्नी का नाम क्या था? कमला नेहरू। उनकी बेटी का नाम क्या था? इंदिरा गांधी नाम था। उसके बाद दूसरा प्रधानमंत्री जो बनता है लाल बहादुर शास्त्री बनता है और तीसरा प्रधानमंत्री बनती इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी का शादी हो जाता है फिरोज गांधी से, फिरोज खान से, जो कि बाद में वो हिंदू बन जाते हैं, ठीक है, और हिंदू रीति रिवाज के द्वारा उनकी शादी हुई थी, ठीक है। और यहाँ पे इंदिरा गांधी के दो बेटे होते हैं, संजय गांधी और राजीव गांधी, और संजय गांधी को गोली से मार के हत्या कर दिया जाता है। फिर बचते हैं राजीव गांधी। राजीव गांधी की जो पत्नी थी वो कौन है? सोनिया गांधी, जो कि अभी तक जीवित है, और राजीव गांधी भी मर गए हैं। और सोनिया गांधी कहाँ की थी? इटली की थी, ठीक है। उनके दो, एक बेटा है और एक बेटी है, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग चर्चा करते करते आगे बढ़े थे, जिसमें मैंने बताया था कि इंदिरा को इस्तीफा देना पड़ा था, देश सही से नहीं चला पा रही थी। जब वो सही काम करना चाहिए तो उनका क्या हो जाता है, मृत्यु हो जाता है, उनको गोली मार के हत्या कर देता है। और उनको जो गोली मारता है कौन मारता है? उनके ही बॉडीगार्ड अंगरक्षक ही गोली मारता है। उन्नीस सौ सतहत्तर में आम चुनाव होने वाला था, क्योंकि अब जो है सरकार जनता बहक गई थी, इंदिरा गांधी को वोट नहीं देना चाह रही थी। तो वही होता क्या है, इंदिरा गांधी मार दिए पहले ही। अच्छा <laughs> इस बीच सुन लो, उन्नीस सौ सतहत्तर की कहानी बता रहे हैं। दो पार्टी होती है, एक जनता दल और एक कांग्रेस पार्टी। जनता दल जो है इस बार जीत जाता है, क्योंकि इंदिरा गांधी अपनी छवि जो है थोड़ा सा खराब कर लिए थे, आर्थिक स्थिति को सुधार नहीं कर पाए थे, बेरोजगारी अधिक बढ़ गई थी, ठीक है। इसमें क्या होता है, पाँच सौ बयालीस सीट में से क्या होता है, तीन सौ तीस सीट से जनता दल जो है जीत जाती है। दो जगह होता है, रामबरेली और अमेठी, दोनों कांग्रेस का गठ माना जाता है, वहां से भी कांग्रेस जो है हट हार जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पीएम बन जाते हैं मोरारजी देसाई, और इनको भी अनुभव नहीं था, तो फिर कौन बन जाती, इंदिरा गांधी बन जाती। इंदिरा गांधी जब देश को सही काम करने के लिए जब वो चली ही थी, अच्छा काम करने के लिए की भी थी, तो क्या होता, उनको गोली मार दिया जाता है। कौन? सतवंत सिंह और बेअंत सिंह, दोनों मिलके मार दिया। अब कारण क्या था, कमेंट बॉक्स में बताना। आगे मैंने आप लोग को पढ़ाया था चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन जो उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में उन्नीस सौ सत्तर में हुआ था। आगे हमने पढ़ा था आप लोग को क्या, दलित पैथर जो उन्नीस सौ सत्तर के दशक में बनाया गया था। आगे हमने पढ़ा था क्या, भारतीय किसान यूनियन, इसके प्रमुख नेता कौन थे, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो देखते हैं यहाँ पे तारी विरोधी आंदोलन जो उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, कहाँ हुआ था, आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले में हुआ था, ठीक है, जो महिलाओं के द्वारा यह आंदोलन चलाया गया था। आगे बढ़ते ही हमने देखा था नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है, इनके बारे में भी मैंने पढ़ रख, पढ़ा रखा है एकदम जबरदस्त तरीका से। आगे बढ़ते हैं तो आगे देखते हैं हम लोग क्या, ती-, दू-, तीसरा पाठ आ गया। तीसरा पाठ में हम लोग ने, हम लोगों ने देखा सूचना का अधिकार आंदोलन, पड़ोसी देश में जनसंघर्ष आंदोलन, नेपाल में लोकतांत्रिक आंदोलन, ठीक है। अब बोलिविया में जनसंघर्ष आंदोलन पानी के लिए हुआ था यहाँ पे। आगे बढ़ते ही बांग्लादेश के लोकतंत्र में जनसंघर्ष आंदोलन, फिर आगे ही हम लोग बढ़ते हैं तो देखते हैं यहाँ पे श्रीलंका में लो, लोकतंत्र के लिए जनसंघर्ष। फिर आगे बढ़ते हैं, राजनीतिक दल का अर्थ बताते हैं आप लोग को, राजनीतिक दल का जो कार्य है वो क्या क्या है ये बताते चलते हैं। और ये बताते बताते आपको मैं फिर बताता हूँ लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के लिए आवश्यकता क्यों है, ये बता दिए थे आप लोग को। और योगदान क्या है और लोकतंत्र राजनीतिक दलों की प्रमुख चुनौतियां क्या है, जो मैंने आप लोग को अच्छी तरह से समझा रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब आ गए हैं Part-4 में। ये जो था आप लोग का एक तरह से रिवीजन भी हो गया, बहुत सारी चीजें। अब इसमें हम लोग समझते चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एकदम देसी भाषा में आप लोग को समझाते हैं। ये इसलिए मैंने आप लोग को इतना रिवीजन किया कि ताकि आप लोग को फिर से वो सारा का सारा चीज माइंड में सेट हो जाए। ओके, आइए हम लोग शुरू करते हैं Part-4। इसमें देखते हैं भारत की प्रमुख राजनीतिक दल का परिचय हम आप लोग को करवाएंगे। ये वीडियो जो होगी छोटी ही होगी, ज्यादा लंबी नहीं होगी, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में राजनीतिक दलों के दो स्वरूप है, एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल, ठीक है। तो यहाँ देखो, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में राजनीतिक दलों में दो स्वरूप हैं, राष्ट्रीय राजनीतिक दल, वैसे सामाजिक दल हैं जिनका अस्तित्व पूरे देश पर कार्यक्रम एवं नीतियां राष्ट्रीय स्तर से होती है, उसे हम लोग राष्ट्रीय दल कहते हैं। राष्ट्रीय दल किसको कहेंगे? वैसा सामाजिक दल जिनका पूरे, जिनका अस्तित्व पूरे देश पर एवं कार्यक्रम राजनीतियां राष्ट्रीय स्तर का होता हो, उन्हें राष्ट्रीय राजनीतिक दल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा वैसा राजनीतिक दल जिनके कार्यक्रम नीतियां एवं विचारधारा किसी राज्य एवं विशेष क्षेत्र तक ही सीमित होता है, ऐसे दल को आमतौर पर राज्य स्तरीय या क्षेत्रीय दल कहा जाता है। एक हो गया राष्ट्रीय जो पूरा देश पे, ठीक है, पूरा देश पे। दूसरा हो गया आपको राज्य एवं क्षेत्रीय जो एक राज्य पे होता है, ठीक है। कौन राजनीतिक दल? राष्ट्रीय राजनीतिक दल, ठीक है, राजनीतिक दल और राष्ट्रीय राजनीतिक दल, राष्ट्रीय राजनीतिक दल और कौन राज्य स्तरीय, इसका निर्धारण निर्वाचन आयोग करता है। कौन राष्ट्रीय, कौन राजनीतिक दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल होगा और कौन राज्य स्तरीय होगा, इसका निर्धारण कौन करता है? निर्वाचन आयोग, ठीक है। और राजनीतिक दलों के चुनाव का चिन्ह जो होता है, राजनीतिक दल का चुनाव लालटेन, तीर, कमल, ये सब जो चुनाव चिन्ह होता है, इसका निर्धारण भी कौन करते हैं? चुनाव आयोग करते हैं। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं तो देखते हैं यहाँ पे या आ गया ये जो कांग्रेस का है, ये क्या है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का है ये पंजा, ठीक है। अब की बार हाथ छाप इसे बोलते हैं ना। चलो, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी और कांग्रेस पार्टी में कई बार विभाजन हुआ है। अभी इसे कांग्रेस ई के नाम से भी जाना जाता है। और कांग्रेस पार्टी के मुख्य उद्देश्य है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है क्या कि लोगों की उन्नति करना और शांतिमय और संवैधानिक उपाय से भारत में समाजवादी राज्य कार्यक्रम करना। सबका जो भी पार्टी है सबका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है, आगे हम लोग पढ़ते चलेंगे, ठीक है। यह विश्व के पुराने और राजनीतिक दल में से एक है। इसने स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 1971 तक और 1980 से नवासी तक पूरे देश पर शासन किया। सबसे अधिक शासन करने वाला राजनीतिक दल जो है भारतीय राष्ट्र, सॉरी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। ओके, आई होप, और इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं बीजेपी की ओर, जिसका चुनाव चिन्ह है कमल छाप। ठीक है, देखो भारतीय जनता पार्टी इसको बोला जाता है। उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जन जनसंघर्ष के स्थापना पर राष्ट्रीय जनता पार्टी का गठन हुआ था। भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष अटल बिहारी वाजपेयी को बनाया गया है और भारतीय जनता पार्टी का मुख्य लक्ष्य भारत की प्राचीन संस्कृति एवं मूल्यों से प्रेरणा लेकर आधुनिक भारत का निर्माण करना है। बीजेपी का है कि अपना भारत का जो है आधुनिक भारत का निर्माण करना, ये उद्देश्य था इनका। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए बनाकर एनडीए बनाकर उन्नीस में सत्ता में आई और 2004 तक पूरे देश पर शासन किया और 2014 से लेके अभी तक, ठीक है, 2014 से लेके 2024 तक इन्हीं का चल रहा है। ठीक है, ये तो किताब पुरानी थी इसलिए। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं सीपीआई, ठीक है, हसुआ और हथौड़ा छाप। देखिए भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई भारत में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1925 ईस्वी में एस ए डांगे के प्रयत्नों से हुई थी। ठीक है, एस ए डांगे के प्रयत्न से हुई थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र में आस्था रखती है और सांप्रदायिकता का विरोध करती है। सांप्रदायिकता मतलब धर्म जो होता है, धर्म को लेके लोग ये वो करते रहते हैं, तो ये धर्म उनको धर्मनिरपेक्ष मानते हैं, सीधी बात समझिए। ठीक है, और संसदीय लोकतंत्र में किसान, गरीब एवं मजदूरों के हित के हित की रक्षा करती है, इनका उद्देश्य ये है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 2004 में संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन शामिल होकर केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार को बाहर से समर्थन दिया था ये। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं तो आगे देखते हैं बीएसपी मतलब बहुजन समाज पार्टी। ठीक है, इसको बसपा भी बोला जाता है, बसपा। बहुजन समाज पार्टी का जन्म अखिल भारतीय पिछड़ी एवं अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ से हुआ। बसपा का स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में काशी राम ने किया था और इस पार्टी का मुख्य विचारधारा था दलित, पिछड़ा और अल्पसंख्यकों को एकजुट कर सत्ता प्राप्त करने का प्रयास करना और इसका जन्म स्थल उत्तर प्रदेश रहा है, इसलिए इसको इसका मुख्य आधार उत्तर प्रदेश में ही है। अब इसका जन जनाधिकार सॉरी जनाधार जो है बढ़कर पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, मध्य प्रदेश एवं बिहार तक हो गया है बीएसपी का। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो देखते हैं राष्ट्रीय जनता दल, ठीक है, जो आरजेडी, लालू यादव का सरकार, ठीक है, ओके, श्री लालू प्रसाद यादव जी। ओके, चलो भाई आरजेडी। अब देखो राष्ट्रीय जनता दल राजद जिसको बोला जाता है, उन्नीस में जनता दल में विभाजन हो गया और आ, बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री लालू प्रसाद के नेतृत्व में राष्ट्रीय जनता दल का गठन हुआ और राष्ट्रीय जनता दल आ, समाज में सामाजिक न्याय की स्थापना पर बल देता है। यह दल पिछड़ों, दलितों एवं अल्पसंख्यकों को एकजुट कर सत्ता प्राप्त करने पर बल देता है। आरजेडी लालटेन छाप। ओके, आगे हम लोग इसके भाई को देखते हैं जेडीयू, ठीक है, नीतीश कुमार। चलो भाई जनता दल यूनाइटेड जेडीयू 1999 में जनता दल से विभाजन होके शरद यादव के नेतृत्व में जनता दल यूनाइटेड का गठन हुआ था। बाद में जॉर्ज फर्नांडिस ने नेतृत्व वाला समता पार्टी का समता पार्टी का जनता दल यूनाइटेड में विलय हो गया। समता पार्टी जो है आ, उन ये जो था जॉर्ज, ठीक है, जॉर्ज फर्नांडिस फर्नांडिस के नेतृत्व वाला समता पार्टी का जनता दल यूनाइटेड में विलय हो गया था इसमें। ओके, तीर छाप, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं लोक जनशक्ति पार्टी लोजपा, जिनका बेटा का नाम था, सॉरी इनके जो थे नेतृत्व कौन कर रहे थे, रामविलास पासवान जी। अभी हैं कौन, चिराग पासवान, ठीक है। रामविलास पासवान की तो मृत्यु हो गई। वर्ष 2000 में रामविलास पासवान के नेतृत्व में लोक जनशक्ति पार्टी का गठन हुआ और इस इस पार्टी का मुख्य उद्देश्य था दलितों, पिछड़ों एवं अल्पसंख्यकों का विकास करना। यह पार्टी भी सामाजिक न्याय की स्थापना पर बल देता है। उसका जो चुनाव चिन्ह है बंगला छाप, ठीक है, जनशक्ति, लोक जनशक्ति पार्टी। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी कौन थे, मुलायम सिंह के नेतृत्व में उन्नीस में समाजवादी पार्टी का गठन हुआ था। यह दल राष्ट्रीय एवं स्वदेशी कंपनियों की स्थापना पर बल देता है और बहुराष्ट्रीय कंपनी का विरोध करता है। यह दल कृषि के विकास पर विशेष जोर देता है। समाजवादी पार्टी का जो है, समाजवादी पार्टी के जो चुनाव चिन्ह था क्या था, साइकिल छाप। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं झारखंड मुक्त मोर्चा, झामुमो, झामुमो। अब देखो यहां तक हम लोग पहुंच ही गए, कहीं कोई दिक्कत नहीं। कुछ राजनीतिक पार्टी जो है परिचय करवाना था, लगभग करवा ही दिए, इसके बाद शायद नहीं ही होगा। चलो ओके, झारखंड मुक्त मोर्चा, झारखंड मुक्त मोर्चा का गठन 1973 ईस्वी में बिहार में हुआ था और बिहार बिहार झारखंड तो एक ही था। झारखंड राज्य बनने के बाद इस मोर्चा का मुख्य जनाधार जनाधार जो है झारखंड राज्य में है। इसका अस्तित्व उड़ीसा, पश्चिम बंगाल राज्यों में भी देखने को मिलता है। तीर और कमान छाप। ओके, आई होप आप लोग ने यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है। अगर आप लोग part one, part two, part third और नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं मेरे भाई। और वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आप अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं जल्दी जल्दी आप लोग का चाहता हूँ सिलेबस को कंप्लीट कर दें अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो। ओके, बाकी इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त कर देते हैं, मिलते हैं एक नए वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।